एवरीवन, आज की वीडियो में हम class 8 की विज्ञान की worksheet नंबर सेकंड, डेट है इस worksheet की 9 april 2021। इस worksheet में हम हमारा लास्ट का टॉपिक जो था सूक्ष्मजीव, उसे ही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। सूक्ष्मजीव का मतलब ही होता है बच्चों आपका छोटे छोटे जीव, ठीक है। सूक्ष्म जीवों की हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका है। सूक्ष्म जीव हमारी बहुत सी खाने की वस्तुओं को बनाने में मदद करते हैं, साथ ही इनका उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए भी किया जाता है। तो सूक्ष्म जीवों का प्रयोग हम बहुत सी जगहों पर करते हैं, जैसे कि ब्रेड बनाने में होता है, चीज़ बनाने में होता है, अपशिष्ट का अपघटन यानी कि खाद बनाने में भी किया जाता है, औषधि निर्माण, बहुत सी जो मेडिसिन्स होती है उसमें भी उपयोग होता है, नाइट्रोजन चक्र में भी प्रयोग होता है। इसके अलावा अगर आप देखें तो अचार, डोसा, इडली तथा अल्कोहल बनाने और कृषि में मिट्टी की जो मृदा होती है यानी जो मिट्टी होती है उसकी उर्वरता को बढ़ाने में भी किया जाता है। इसके अलावा पिंकी जो होती है वो अपनी अध्यापिका यानी अपनी टीचर से पूछती हैं कि दही सूक्ष्म जीव की मदद से बनती है, लेकिन मैंने देखा है कि मम्मी रात को हल्के गर्म दूध में थोड़ा सा दही डाल देती हैं और सुबह तक दही तैयार हो जाती है, ऐसा कैसे होता है? तो उसकी अध्यापिका बताती हैं कि दही में ये याद कर लेना आप बच्चों, लैक्टोबैसिल्स नामक जीवाणु होते हैं, ठीक है। एक नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि दही में कौन से जीवाणु होते हैं, तो लैक्टोबैसिल्स। इसीलिए थोड़ा सा दही दूध में मिलाने से वह जीवाणु उचित तापमान पर जनन कर उसे दही में बदल देता है, ठीक है। जो लैक्टोबैसिल्स नामक जीवाणु होता है जब वो दूध में जाता है तो एक उचित तापमान में जनन करता है और उसके बाद पूरी की पूरी दही बन जाती है। लेकिन ध्यान रहे, दही बनाने के लिए दूध ना तो बहुत गर्म और ना ही बहुत ठंडा होना चाहिए, ठीक है। जो उसका तापमान है वो बिल्कुल सही होना चाहिए, वह केवल हल्का गुनगुना होना चाहिए, तभी वो जो जीवाणु है वो जनन कर पाते हैं। ओके, उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं बच्चों। फर्स्ट है, दूध से दही कैसे जमा बनाया या जमाया जाता है, दही बनाने के लिए कौन सी दो चीज़ों की आवश्यकता होती है? तो आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं बच्चों। दही बनाने के लिए हल्के गुनगुने दूध में थोड़ी सी दही डाल दी जाती है। थोड़ा सा दही दूध में मिलने पर लैक्टोबैसिलस जीवाणु उचित मात्रा पर जनन कर उस, उसे दही में बदल देता है, ठीक है। इसके अलावा हमें किन दो चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो हमें दूध और दही की, आप लिख लेना, दूध और दही की आवश्यकता होती है, थोड़े से दही की आवश्यकता होती है, दही की आवश्यकता आवश्यकता होती है, ठीक है। इतना आपको इसमें पूरा आंसर लिखना है। उसके बाद ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है बच्चों आपका कि दही में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, तो आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं कि दही में लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु होते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका सेकंड का आंसर। सूक्ष्म जीवों के कोई चार उपयोग लिखिए, तो सूक्ष्म जीवों के चार उपयोग पूछे गए हैं, आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं, ठीक है। अचार, डोसा, इडली तथा अल्कोहल बनाने और कृषि में कृषि में मृदा की उर्वरता को बढ़ाने में किया जाता है। ये आंसर नंबर थर्ड हो गया, ठीक है। दही जो आपका सूक्ष्म जीव होता है उसका प्रयोग अचार बनाने में, डोसा बनाने में, इडली बनाने में, अल्कोहल बनाने में और कृषि में मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाने में किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर, आपको दूध से बनी कौन कौन सी चीज़ें खाने से खुशी मिलती है? तो आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हो या अपनी मर्जी से भी लिख सकते हो कि हमें दही, बर्फ़ी, लस्सी, ये सारी जो चीज़ें हैं इसे खाने से अच्छा लगता है, ठीक है, खुशी मिलती है। तो ये थी आज की आपकी worksheet. आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.